नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विपुल राजपुरोहित और स्वागत है vipul education चैनल पर आप सभी का। दोस्तों, कल हमने आप इससे एक पोल सर्वे किया था जिसमें पूछा था कि कक्षा बारह का कौन सा विषय जिसे अध्ययन स्टार्ट कराना है, तो सबसे ज़्यादा जो वोट है वो आए थे राजनीति विज्ञान यानी poltical science को। तो आज से हम जो है poltical science का क्लासेस शुरू कर रहे हैं। डेली आपको सुबह एक वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। टाइम का भी कोई फिक्स नहीं है, लेकिन लगभग इसी टाइम में आठ या नौ बजे के बीच में आपको वीडियो अपलोड हो जाएगा। आज हम poltical science में आपकी जो पहली बुक है जिसका नाम है samakalin vishav rajniti, उसको शुरू करेंगे और इसके अंदर वही सिलेबस चलेगा जो बोर्ड ने निर्धारित किया, यानी जो तीस परसेंट पाठ काटे गए हैं उन पाठों को नहीं पढ़ाया जाएगा, ठीक है। इसमें पहला अध्याय जो है शीत युद्ध का दौर, उससे जो है हम शुरुआत कर रहे हैं। चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। देखिए, परिचय दिया रखा है कि यह अध्याय पूरी पुस्तिका के लिए एक पूर्व पीठिका प्रस्तुत करता है, यानी पूरी जो किताब है उसके लिए पूर्व पीठिका यानी एक प्रियम्बल का काम करता है कि पूरी किताब में क्या क्या है। शीत युद्ध की समाप्ति को समकालीन विश्व राजनीति की शुरुआत की तरह देखा जाता है। जब शीत युद्ध समाप्त होता है उसको उस समय की जो विश्व राजनीति थी उसकी शुरुआत माना जाता है। यही समकालीन विश्व राजनीति इस पुस्तक की विषय वस्तु है और इस इस विषय ये जो राजनीति विज्ञान की पुस्तक है इसकी विषय वस्तु क्या है, समकालीन विश्व राजनीति। इसलिए यही उचित है कि हम कहानी की शुरुआत शीत युद्ध की चर्चा से करें, यानी इसकी शुरुआत कब से करें, शीत युद्ध जब शुरू हुआ था उससे चर्चा करें। इस अध्याय से यह साफ हो गया किस तरह दो महाशक्तियां संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ का वर्चस्व शीत युद्ध के केंद्र में था। यानी दोनों महाशक्तियां यानी अमेरिका और सोवियत संघ, यानी वर्तमान का जो रूस है उस समय पहले सोवियत संघ था, उन दोनों के बीच में ये जो शीत युद्ध हुआ था ये वर्चस्व के लिए, यानी वर्चस्व का मतलब एक अधिकार के लिए, पूर्ण अधिकार के लिए हुआ था। यह अध्याय हमें विश्व के विभिन्न हिस्सों में शीत युद्ध की समरस्थलियों तक भी ले जाएगा, यानी विश्व में अलग अलग जगह कहाँ कहाँ शीत युद्ध की समरस्थली यानी युद्ध स्थल रहे थे वहां तक ले जाएगा। इस अध्याय में गुट निरपेक्ष आंदोलन पर इस दृष्टि से विचार किया गया कि किस तरह इसने दोनों राष्ट्रों के दबदबे को चुनौती दी। यानी जो गुट निरपेक्ष आंदोलन होता है उसके अंदर भी यह होता है कि यह जो शीत युद्ध हो रहा था उसके बीच इन दोनों राष्ट्रों को गुट निरपेक्ष आंदोलन ने चुनौती दी थी। गुट निरपेक्ष देशों द्वारा नई अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था स्थापित करने के प्रयास की चर्चा इस अध्याय में बताते हुए की गई है। यानी जो गुट निरपेक्ष देश थे उनके द्वारा किस प्रकार नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था स्थापित की गई उसको भी इसमें बताया गया है इस पाठ में। किस तरह इन देशों ने गुट निरपेक्ष आंदोलन को अपने आर्थिक विकास और राजनीतिक स्वतंत्रता साधन बनाया। जो गुट निरपेक्ष देश थे उन्होंने इस आंदोलन को अपनी आर्थिक विकास और जो राजनीतिक स्वतंत्रता है उसका साधन बनाया था। अध्याय के अंत में गुट निरपेक्ष आंदोलन में भारत की भूमिका का मूल्यांकन भी किया गया है, यानी भारत की क्या भूमिका रही थी गुट निरपेक्ष आंदोलन में और यह प्रश्न पूछा गया कि भारत के हितों की रक्षा में, जो भारत हित है उनकी रक्षा में गुट निरपेक्षता, यानी जो गुट निरपेक्षता थी, गुट निरपेक्षता का अर्थ क्या होता है? जैसे मतलब दो गुट थे, एक तो तरफ था यूएसए और एक तरफ था यूएसएसआर यानी सोवियत संघ, सोवियत संघ रूस, ठीक है। अब यू जो गुट निरपेक्ष थे वो न तो यूएसए की तरफ थे न ही यूएसएसआर की तरफ थे, वो अलग थे, इन दोनों से अलग थे, इसलिए उनका कहा गया है गुट निरपेक्ष, यानी गुट से अलग, निरपेक्ष यानी अलग होना। अब देखो यहाँ पर एक चित्र दिया गया है, इस चित्र के बारे में लिखा गया है कि दूसरे विश्व युद्ध के अंत के परिणाम स्वरूप दो महाशक्तियों को दिया गया, यानी जब सेकंड वर्ल्ड वॉर समाप्त होता है तो दो महाशक्तियां उभरी। ऊपर के दो चित्रों में दूसरे विश्व युद्ध में संयुक्त राज्य अमेरिका और समाजवादी सोवियत गणराज्य यानी यूएसएसआर की विजय को इंगित करते हैं। पहला चित्र है अमेरिकी सैनिक 23 फरवरी 1945 को आइवो जिमा यानी जापान की लड़ाई में अपना झंडा फहराते हैं, यानी यहाँ पर जो अमेरिकी सैनिक है वो जापान में अपना झंडा फहरा रहे हैं। और दूसरा है समाजवादी सोवियत गणराज्य सैनिक मई 1945 में राइस्टैग बिल्डिंग बर्लिन जर्मनी पर अपना झंडा फहराते हैं, यानी यूएसएसआर ने जर्मनी पर जब अपना अधिकार किया था वहां पर अपना झंडा फहराया था, ठीक है। अब हम चलते हैं क्यूबा का मिसाइल संकट, ठीक है। सबसे पहले इस पार्ट की शुरुआत होती है क्यूबा के मिसाइल संकट से। 1961 की अप्रैल में सोवियत संघ के नेताओं को यह चिंता सता रही थी कि अमेरिका साम्यवादियों द्वारा शासित क्यूबा पर आक्रमण कर देगा। यानी उन्नीस सौ इकसठ का जो अप्रैल था उस समय जो सोवियत संघ के नेता थे यानी यूएस रूस के जो साम्यवादी नेता थे उनको ये चिंता थी कि अमेरिका जो साम्यवादी यानी रूस द्वारा शासित क्यूबा जो इस था उस पर आक्रमण कर देगा और इस देश के राष्ट्रपति फिदेल कास्त्रो का तख्ता पलट हो जाएगा। यानी उस समय उसका क्यूबा का राष्ट्रपति कौन था? फिदेल कास्त्रो, उसका तख्ता पलट यानी उसको उसकी सत्ता चली जाएगी। क्यूबा अमेरिका के तट से लगा हुआ एक छोटा सा द्वीपीय देश है, यानी अमेरिका के तट से लगा हुआ क्यूबा क्या है? एक छोटा सा द्वीपीय देश है, यानी द्वीप देश है। क्यूबा का जुड़ाव सोवियत संघ से था, यानी क्यूबा का जुड़ाव किससे था? सोवियत संघ से, रूस से था, ठीक है। सोवियत संघ उसे कूटनयिक तथा वित्तीय सहायता था, यानी उसको राजनीतिक मतलब उसकी नीतियां भी बनाता था और उसे आर्थिक सहायता यानी रुपए पैसे की सहायता भी देता था। सोवियत संघ के नेता निकिता ख्रुश्चेव ने क्यूबा को रूस के सैनिक अड्डे के रूप में बदलने का फैसला किया। यानी उस समय जो सोवियत संघ के नेता था निकिता खुश ख्रुश्चेव, उसने क्या किया, क्यूबा को रूस का जो सैनिक अड्डा उसके रूप में बदलने का फैसला किया। उन्नीस सौ बासठ में ख्रुश्चेव ने क्यूबा में परमाणु मिसाइलें तैनात कर दी। यानी उन्नीस सौ बासठ में जो सोवियत संघ था उसने क्या किया, क्यूबा में अपने परमाणु मिसाइलें तैनात कर दी। इन हथियारों की तैनाती से पहली बार अमेरिका नज़दीकी निशाने की सीमा में आ गया। यानी ये जब हथियार यहाँ पर तैनात हो जाते हैं तो उस समय अमेरिका एकदम रूस के मिसाइलों के निशाने पर आ गया। हथियारों की तैनाती के बाद सोवियत संघ पहले की तुलना में अब अमेरिका के मुख्य भूभाग को लगभग दुगने दुगने ठिकाने या शहरों पर हमला कर सकता है। यानी यहाँ पर जब उसने मिसाइलें तैनात कर दी तो उसे लगता था कि अब वो अमेरिका का मुख्य जो भूभाग था उसे ज़्यादा दुगने ठिकानों और उसके शहर पर हमला कर सकता था।
क्यूबा में सोवियत संघ द्वारा परमाणु हथियार तैनात करने की भनक अमेरिका को तीन हफ्ते बाद लगी, यानी तीन हफ्ते बाद अमेरिका को पता चला कि सोवियत संघ ने क्यूबा में अपने परमाणु हथियार तैनात कर रखे हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति जॉन एफ केनेडी, यानी उस समय अमेरिका राष्ट्रपति कौन था, जॉन एफ केनेडी, और उसके सलाहकार ऐसा कुछ भी करने से हिचकिचा रहे थे कि जिससे दोनों देशों के बीच परमाणु युद्ध हो जाए। यानी उस समय जो राष्ट्रपति थे और उनके जो सलाहकार थे वो ऐसा करने से हिचकिचा रहे थे जिससे दोनों देशों के बीच में क्या हो जाए, परमाणु युद्ध शुरू हो जाए। लेकिन वह इस बात को लेकर दृढ़ थे, यानी मजबूत थे कि क्रुश्चेव क्यूबा से मिसाइल और परमाणु हथियारों को हटा ले। यानी वो इस बात को निश्चित थे कि क्रुश्चेव क्या करे, क्यूबा से जो अपने परमाणु हथियार है वो हटा ले। कैनेडी ने आदेश दिया कि अमेरिकी जंगी बेड़ों को आगे करके क्यूबा की तरफ जाने वाले सोवियत जहाज़ों को रोका जाए। यानी उसने अमेरिका के जो जंगी बेड़े थे उनको आगे करके क्यूबा की तरफ जो सोवियत जहाज जा रहे थे उनको रोका जाए। इसी तरह अमेरिका सोवियत संघ को मामले के प्रति अपनी गंभीरता की चेतावनी देता देना चाहता था। यानी जो अमेरिका था वो सोवियत संघ को इस मामले की गंभीरता के प्रति चेतावनी देना चाहता था। ऐसी स्थिति में यह लगा कि युद्ध होकर रहेगा, यानी ये लगा कि अब युद्ध होकर रहेगा। इसी को क्यूबा मिसाइल संकट के रूप में, यानी क्यूबा मिसाइल संकट यही है, इसी को क्यूबा मिसाइल संकट के रूप में जाना जाएगा। इस संघर्ष की आशंका ने पूरी दुनिया को बेचैन कर दिया कि दोनों महाशक्तियां लड़ेगी तो पूरी दुनिया में हड़कंप मच गई। यह टकराव कोई आम युद्ध नहीं होता, क्योंकि आम युद्ध नहीं था। अतः दोनों पक्षों ने युद्ध टालने का फैसला किया, यानी यूएसए ने भी और यूएसएसआर ने, दोनों ने जो है इस युद्ध को टालने का फैसला किया और दुनिया ने जो है चैन की सांस ली। सोवियत संघ के जहाज़ों ने या तो अपनी धीमी गति कर ली या वापसी का रुख लिया। जो सोवियत संघ के जहाज थे उन्होंने अपनी गति धीमी कर ली होगी या वापसी का रुख कर लिया। क्यूबा मिसाइल संकट शीत युद्ध का चरम बिंदु था, यानी क्यूबा मिसाइल संकट जो है शीत युद्ध जो था, कोल्ड वॉर था, उसका चरम बिंदु यानी मेन पॉइंट था। शीत युद्ध सोवियत संघ और अमेरिका तथा इनके साथी देशों के बीच प्रतिद्वंद्विता यानी कॉम्पिटिशन, एक दूसरे से होड़ में तनाव और संघर्ष की एक श्रृंखला के रूप में जारी रहा, यानी लगातार जारी रहा। सौभाग्य से इन तनाव और संघर्ष ने युद्ध का रूप नहीं लिया, यानी ये सौभाग्य रहा कि यहाँ जो शीत युद्ध चला था वो विचारों में युद्ध चला था, न कि हथियारों में। ठीक है, इन दोनों देशों के बीच कोई भी पूर्ण व्यापी रक्त रंजित युद्ध नहीं छिड़ा, यानी कोई भी रक्त रंजित यानी खून से सना हुआ युद्ध नहीं छिड़ा। विभिन्न इलाकों में युद्ध हुए, यानी अलग अलग इलाकों में युद्ध हुए। दोनों महाशक्ति और उनके साथी देश इन युद्धों में संलग्न रहे, यानी इन महाशक्ति और उनके साथी देश जो थे इन युद्धों में संलग्न भी रहे। वे क्षेत्र विशेष के अपने साथी देश के मददगार बने, यानी अपना जो साथी देश थे उनकी मददगार बने, यानी उनकी सहायता की। लेकिन दुनिया जो है तीसरे विश्व युद्ध से बच गई। शीत युद्ध सिर्फ जोर आजमाइश यानी एक दूसरे को ताकत दिखाना, सैनिक गठबंधन यानी सेना को गठबंधन करना और शक्ति संतुलन का मामला भर भी नहीं था, यानी ये भी नहीं था, बल्कि इसके साथ साथ विचारधारा के स्तर पर यानी विचारों की लड़ाई, विचारधारा के स्तर पर एक वास्तविक संघर्ष यानी वास्तविक संघर्ष जारी था। विचारधारा की लड़ाई की इस बात को लेकर पूरे विश्व में राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक जीवन को सूत्रबद्ध करने का सबसे बेहतर सिद्धांत कौन सा है? यानी ये सोचा गया कि अमेरिका अच्छा है या रूस अच्छा है, पश्चिमी गठबंधन का अगुआ अमेरिका था और वह यह गुट उदारवादी लोकतंत्र तथा पूंजीवाद का समर्थक था। यानी जो पश्चिमी गठबंधन था इसका अगुआ कौन था? अमेरिका था। और ये किसका समर्थक था? उदारवादी लोकतंत्र और पूंजीवाद का समर्थक था। जबकि पूर्वी गठबंधन का अगुआ संघ कौन था? सोवियत संघ। और ये था साम्यवाद, गुट की प्रतिबद्धता थी समाजवाद या साम्यवाद थी, ठीक है। आप इन विचारधाराओं के बारे में कक्षा ग्यारह में भी पढ़ चुके हैं, यानी कक्षा ग्यारह की जो पॉलिटिकल बुक है वहां पर जो है पूंजीवाद और समाज साम्यवाद की विचारधारा के बारे में यहाँ पे पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो आज हम जो है क्यूबा के संकट तक ही ये पार्ट यहीं तक रखेंगे, नेक्स्ट क्लास हम आपके लिए कल लेकर आएंगे, ठीक है। तो यह क्लास आपको कैसी लगी? अगर क्लास आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, इसको शेयर करना और कमेंट करना आप नए बोले। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल जरूर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस करें, ठीक है। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।